शेमारू के नए वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें शेमारू के लिए सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब करें शेमारू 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 के लिए सब्सक्राइब होगा जितना आपके पास हवाई जाज होगा जाइए फिलाल इसी से काम चलाइए जाइए हाँ या जैसा बिदवान हो जाएगा तुम फिलीव नहीं करोगी का हुआ अबलदेव बड़ भाईया दीके साब एक अर्जेंट मीटिंग बुलाएं यह काई की मीटिंग है जी यह तो हम पूचा नहीं वस इतना मालूम है कि सबको बुलाएं और सुबधार प्रताप सिंभी आ रहा है अरे वह तो ठीक है लेकिन पिछली बार जो डीके साब को हद्यार पहुंचाय थे उसके पाइसिका का हुआ अरे दिये है ना यह पेटी भरक दिये हैं इसका कोई जरूरत नहीं तुम जाकर नुकर पर इंतजार कर हम कपड़ा बदल कर आता हूं आप वही डूटी कर रहे है न जिसके सरकार नहिंहीं वर्दी दी है अरे तुमको नहीं मालुम का जी डूटी 円तो कर रहा हूं कर रहे थे अब नहीं कर रहे हो पहले 3000 ulपय हर पहली तारीख को आच जाते थे अब किसी भी तारीख को लाखो रुपय आ जाते ही मैं पूछती हूं क्यों क्या कम है हमारी जिंदगी में का जाहिल औरत है भाई हम जीना चाहता हूं एस करना चाहता हूं अपने देश को बेच कर तो तुम का चाहती हो जीवन भर बंदुक उठाए घूमता रहूं और एक दिन दुस्वन की गोली छाती में लेकर मर जाओं अरे विद्वा होने का बहुत अर्मान है का वो विद्वा सुहागन से उची होती है जिसका पती देश के आन पर शहीद होत लेकिन वतन के साथ गद्दारी करोगे तो कभी माफ नहीं करूंगी हम का सिखाने की कोसिस मत कर पाइसा के लिए हम बीबी को भी छोड़ सकता हूँ परताब सिंगी आ गए क्या हो सिना हमेशा तो टीके लूटने के बाद हत्यारों की डेलिवरी लेने आते थे आज अचानक लूटने से पहले कौन सी मीटिंग करने आ रहे हैं हमने ये मीटिंग इसलिए बुलाई है कि कल तुम लोगों के चार्ज में जो हत्यारों का ट्रक बाउडर पर जाने वाला है उसे तुम लोग आसानी से नहीं लूट सकते क्यों क्यों कि तुम पर एक और इंचार्ज आ रहा है मेजर विजय मलोत्र ये खबर आपको कहां से मिली सर हमारे चोथे पार्टनर जस्वंत दलाल से जो मेजर का ड्राइवर है मेजर विजय मलोत्र तो बहुत सकत आपिसरा है उसके रहते हुए टेरक तो का एक ठो कीला नह ही आते ट्रक में लेटस्ट और हातों हात बिखने वाले दस करोड के हत्यार है हम चारों पार्टनर्स को धाई धाई करोड मिल सकता है धाई करोड चाहे कुछ भी हो हम उन हत्यारों को हासिल करके रहेंगे बेस्ट ओव लक जेंटलमन झाल सकता है तोप और टैंकों से खिलने वाले फॉजी, पॉलिस के तमंचों से डरा नहीं करते, मिस्टर, तीनु, कमाल है यार, मैं इतने चुपके से आया, फिर भी तुझा पता जल गया, और क्या, हम फॉजियों की दो नहीं, चार आखे होती है, अरे भाई साब आप, नमस्कार भावी जी, आज ये अचनक कैसे आना हुआ, श्री दिनेश कपूर, सब इंस्पेक्टर पुलीस, दिल्ली से स पहले आपके हाथ का बना हुआ बढ़िया सा अच्छा सा नास्ता, उसके बाद खुशकबरी, दन, खुशकबरी ये है कि मेरा प्रोमोशन हो गया है, और चार रोज के अंदर मुझे मुंबई में डूटी जोइन करनी है, अरे वा, कॉंग्रेचुलेशन, थैंक्यू बावी और मिस्टर दिनेश कपूर, यार दिनो, हम लोग नहीं जा पाएंगे, देख मैंने राजु को प्रॉमिस किया था कि वो फर्स्ट आएगा, तो हम सब लोग हिल स्टेशन जाएंगे, आज जो कंसाइन्मेंट के ट्रक्स बॉर्डर जाने वाले हैं, उनका इंचार्ज मैं उसका चार्ज तो किसी और को दे दे, अगर ये चार्ज आफिसर ने दिया होता, तो मैं किसी और को सौप देता, मेरे दोस्त, ये असाइन्मेंट मैंने खुद मांग कर ली है, यार तू ने तो मेरा सारा प्लान ही खराब कर दिया, कोई बात नहीं, मैं हाज ही मुंबई चल गाड़ी रोगे, ट्राइवर, गाड़ी पीछे लिए, सर, ये ट्रक के रोग दिया, सर, डिपरेंसल का आयल निक हो गया, इसलिए भील जाम हो गया, मैं है, हेड़कॉर्टर्स को कॉन्टाक्ट करने की कोशिश करता है, हेलो, हेलो, वारलेस को क्या होगी, सुपधार साथ, सर, यहाँ इस ट्रक की सिक्यरोटी के लिए, आपके साथ कुछ जवान रुकेंगे, सर, बाकी ट्रक्स और जवान मेरे साथ आगे चलेंगे, पासी की चौकी से मदद लेकर आता हूँ, सर, कोई शक, नो सर, क्चाए अवान बालेस की मौकी सक्वान आगे हुआ female हूआ हूआ हुआ एुआ पिछ पिष पिष्या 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 प्यर्ण घर्णी बाको समय हुआ आ प्र कर दो, आख कर दो. अर्रामजादो यह त्यार किसी राजा के तिजोरी में जमा सोने से नहीं बलकि 90 करोड हिंदुस्तानियों के खुन पसीने से कमाई पैसों से बनवाई जाते हैं तेश की रक्षा करने की शपत लेकर तेश को लूटने वालो तुमारे जिस्म पर इस वर्दी का होना इस वर्दी का अपमान है हमें अरेस्ट करके आपको दूई चार तामबा पीतल के मेडल के सिवाए और कुछ नहीं मिलेगा हम रापार्टनर बन जाओ हम आपको आदा हिस्सा दे देंगे तुम मुझे खरीदना चाहते हो पास्टर्ड विक्ता कौन नहीं है मेजर साहब सब विकाओ हैं सब खरीदे जाते हैं फिर ऐसे माहौल में हम फौजी इमानदार बन कर क्या कर लेंगे खामोश अकेले हम फौजियों की इमानदारी से ही तरंगे की आबरुबची है वरना देश का वजूद मिठ जाता सूरज के आकाश में डूबने से लोग नहीं सोते है सरदों पर जब हम जाकते हैं तब तेश चैन की नीच सोता है अगर हम ही अपने फर्जर जमीर का साधा कर बैठे तो तरंगे की जगा किसी और रंक छंडा हो जाएगा यू अर अंडर अरेस्ट या या याओ यू कि अऴ making any कि अव कि अव हाफ कि बंगे हम घजे ही और तुम के वो कि आखने ही और जिए ऑस तुम कैसे अरी आखने ही और तुम कैसे और जा ऐसे आख से अरी और तुम को कικ एड़ने लॉड़ने लॉकार बड़ने सार ऑस्ट्रेलिया से इंटिपोल का फैक्स आया है फॉरान एसीप दिनेश कपूर को मैसेज दो मुझे अर्जन मीटिंग करनी है जसुन दलाल रिपोर्टिंग सर ये जसुन दलाल है औस्ट्रेलिया इंटरपोर्ट से खबर मिली है कि दुनिया में गयर कानुरी ढंक से हत्यारों का बिजनस करता है और ये आज स्टेट फास्ट कारगो शिप से मुंबई आ रहा है अगर हम उसे पकड़ने तो यहां गयर कानुनी ढंक से हत्यारों का बिजनस करने वालों के बारे में हमें उससे पता लग सकता है मैंने ये सीक्रेट मीटिंग इसलिए बुलाई है कि इसकी खबर बाहर किसी को न होने पाए वरना जस्वंद से जुड़े होए लोग जिने उसके पकड़े जाने से खत्रा हो सकता है उसे खत्म करवा देंगे मिस्टर कपूर जस्वंद को पकड़ने का ऑपरेशन आपके अंडर में होगा और हमें वो हर हाल में जिन्दा चाहिए जिन्दा ओके साओ हो अपके साओ तेक्स मिला मिला पुलीस को या आदमी जिन्दा चाहिए तुम्हे क्या करना है तुम अच्छी तरह जानते हो एक बात का धिहान रखना जस्वंद किसी भी क्रिमत पर पुलीस के हाथ में नहीं आना चाहिए पर हां इसमें मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकूंगा ठीक है इस एवरिधिंग रेड़ी येस सर जस्वंद भाग नहीं सकता शिप के चारों तरफ वार्कर से ज्यादा पुलीस के आदमी है जस्वंद आ गया है मुमेंट शुरू करूं येस कौन हो तू क्या चाहते हो तुम्हें पचाना मजे किसे खुतरा है जिससे हर मुझरिम को होता है जो बाहर खुम रहे हैं वो वरकर्स नहीं पुलीस है पुलीस वालों की पहचान उनके कपड़ों से नहीं जूतों से होती है अगर तुम यहां से निकलना चाहते हो तो जैसा मैं कहता हूं ऐसा करो ओके सर जस्वन कहीं नजर नहीं आ रहा है यहां कोई नहीं है सर अजर जो खंटर जे बाहर आ रहा है जस्वन दुसी में है उसके साथ एक आदमी ओर है सरकरा, पोटे जेंसे नंदो खंडर केरिलें हलो, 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 यहां सकते नुटियोड, जो खंडर केरियों पाराए उसने चार। अटर केरिणों खंडर केरिंगे, नोज से जिए, अचेंडेर, रोको, रोकतो खंडर कंटेनर नीचे लोओ कोई गोली नीचे लाएगा हमे ये जंदा चाहिए कंटे लोओ कंटे लुए जुए ट्युए भोओ युए ट्युए ट्युए लीचे लोओ लुए शयुए लुए लेगा कर दो कर दो लाग ए गा खुड़ यहां तक मैंने वो किया जो तुमने कहा अब तुम वही करोगे जो मैं कहूँगा कड़ी रोको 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 हाथ उपर अप मुवव तुम आदमी काम के हो लेकिन मेरा उसूल है काम खत्म आदमी खत्म आदमी खत्म काम खत्म और मेरा उसूल है और याद रहे वो इस शहर से बाहर नहीं जाना चाहिए समझे दो हन्चों का जोड़ा बिछड़ गया रे गजब भयो रामा जुलम भयो रे एक मिन काल रोड प्लीज आप हिंदुस्तानी है आपने मुझे पहचाना नहीं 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 अभी नहीं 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 पहचाना आप रोने क्यों लगे यह बहुत दुख बरी कहानी है भाईया एक बार कुम्भ का मेला लगा हुआ था यहां ऑस्ट्रेलिया में नहीं इंडिया में मैं और मेरा जुड़वा भाई सोहन मैं मोहन वह बाएं था मैदाएं था और बीच में नहीं बाप था हम तीनों खुशे-खुशे जा रहे थे तो अचानक वह मेरी बाएं लेके भागा कौन बाप? नहीं चोर मैं कुछ ने कर सका मैं चिला है बापु वह बापु वह बैग लेके भाग रहा है वह उसके पिछे भागा कौन बाप? मेरा भाई को वह उन्हें चौर समझ रहे थे चोर मेरा भाइ तब इसको आज तक ढूनड रहा है मेरा भाऊ कमाल है लेकिन आपका भाई इंडिया में अप उसे यहां की डून रहे है अरे भाई खोया होता तो बात अलग थी ना वो तो मौका देखके भाग गया है और उसे कोई जादा शौक नहीं था सिर्फ तो ही शौक थे एक तो कंगारू देखने का और एक पाकेट बारने का अब अब भी बताए यह पाकेट बारने के लिए ट्राम से कोई अच्छी जगह है इसलिए मैंने यह ट्राम कंड़क्टर के नौकरे कर लें सोचा कभी ने कभी यहां पाकेट बारने आएगा और उसे देख लूँगा और उसे मिल लूँगा आ गया तुमारा भाई तुमारा अलाइक जिसके विए से मैं दर्दर की ठोक्रे खा रहा हूं अगर मिल जाया ना तो यह दे देना मेरा कार्प कॉंचोर को मेरे भाई को सोहन को बेजा घुमा दिया मेरा यारी सादिभी ने इस तर्निंग मैं हैट वाक्स मी नो मेरे बाप ही ही झाल झाल मेरे खाबो में जो आए मेरी मिंदो को चुराए मेरा देल थेड़काए मेरा होश उडाए साजन साजन आएगा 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 साजन लेहराए जों के मस्ती क्या छा गई देखा जब आएगा आएगा दो बदली में धूप थिले जैसे पहली बहार का नशा है आखों में ब्यार का नशा है मुझे ऐसे तरपाए मुझे वैसे पहकाए मेरा दिल खेड़काए मेरा होश उडार साजन आएगा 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 साजन मुझे मुझे रवक हर। मुझे आएगा अवा एकिन वुप हर। मेरे सामने मेरा महभूब मेरा यारा हो गाम उचान से भी प्यारा कह दूंगी साथ लेके जाए डुली बारात लेके आए मुझे सीने से लगाए मुझे सांसों मे बसाए मुझे सीने से लगाए मुझे सांसों मे बसाए मेरा होशुडाए साजन, साजन, आएगा, आएगा, साजन, साजन कितल, आज के वैलेंटाइन दे के फंक्शन में, मिस्स वैलेंटाइन कौन बनेगी? मैं ही बनूँगी हाँ, हाँ ओ मैं दोड, एक्शिदेट मटे 56 ये, मेरे नहाई, ती फोड़, उभाण उपने मेरे गारी डेमज कर दी तो मैंनोंको जब गारी चलनी नहीं आतेी तो दुसरे देश में आकर गारी को चलाते हो अपने देश में जाकर बैल गारी क्यों नहीं चलाते है मैडम आजकल इंडियस जेट हवाई जहाज आव स्पेस में रॉकर चला रहे हैं और ही बार डामेज की तो आपने ब्रेक मारा आपका ब्रेक लग गया मैंने मारा नहीं लगा जरासी बात है यह जरासी बात है चलो थोड़ी बड़ी होगी लेकिन इतनी बड़ी नहीं कि विकी उसका नुकसान नहीं दे सकता बोलो कितना हुआ हां पचास सो दोसो तीनसो चार्सो पांचो तुम भी क्या याद रखोगी किसी राइस हिंदुस्थानी से तुम्हारा पाला पड़ा था येलो थैंक यू यू लोफा तुम्हारी हिमाद कैसे मुझे टाच करने की कपड़े रीट भांट की नियुका। तुम्हार मैं लए ट गोलिजह इसके सभिगान की लिए कुछ खोना पड़ता है तुम्हारा प्रोब्लम यह तुम हां मैं तुम्हारा कोई भाई है है चुडवा हां बच्पन में कुम के मेले में खो गया था हां अरे मैं उसे मिल चुका हूं कहां जानते हैं वो ट्राम कंड़क्टर बन गया और तुम्हें ढून रहा है अरे वो ट्राम कंड़क्टर मैं ही हूं मोहन आप सोहन की बात कर रहे हैं मैंने सोचा सोचा कि वो पाकेट मार के तरक्षी करके कार्चोर बन गया होगा और किसी की कार्चोर ये करके सिगनल तोड़के भागेगा और मैं इसे पकड़ लूगा यही सोचके मैं ट्राफिक पुल ङए यह जबा और में इंडिया क्लब में मिस्स वालनटाइन और मिस्स वालनटाइन चुनते हैं और इस साल की मिस्स वालनटाइन है मिस प्रीजी प्रीटी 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 के तीन सवालों का जवाब देगा उसे Mr. Valentine चुना जाएगा और उसे Ms. Valentine के साथ दांस करने का और इनके खूबसुरत हाथ को चुमने का मोका दिया जाएगा क्वाइट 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 प्लीज प्रीटी के एक छोटी सी शर्ट और है अगर आप इनके सवालों के जवाब नहीं दे पाए तो चूमने के लिए इनके हाथ नहीं इनकी खूबसूरत सैंडल होगी क्या हुआ? क्या आप मेंसे कोई भी इनके सवालों का जवाब नहीं दे सकता? मैं जवाब दूँगा बिकी ओ पंगा बातले पापे कर यहां आर गया तो सैंडल चूमने पड़ेगी ओ फिकर ना कर पापे जो उपर से नीचे तक चूमने के लिए हो उनका सर क्या और पाउं क्या? सवाल पुछिए हाँ तो पहला सवाल प्रीथी का मन पसंद फल यानि के फ्रूट कौन सा है? वैसे तो दुनिया का सबसे मीठा फल मेहनत का होता है लेकिन अपनी ए मिस वैलंटाइन तो मेहनत से मीलो दूर है इसलिए इनकी पसंद का फल आम संत्र या मसंबी तो होई नहीं सकता क्यूंकि उन्हें खाने के लिए छीले की मेहनत करनी पड़ती है इसलिए इनकी पसंद का फल वो है जो सीधा मुँ में डाला और कप यानि की अंगूर राइट, एप्सल्यूटली राइट थांट्यू, थांट्यू, थांट्यू अरब दूसरा सवाल प्रिती का फेवरिट स्पोर्ट यानि के खेल कौन सा है अब जैसा आदमी का नेचर होता है उसे खेल पसंद आते है और इनका नेचर तो लड़ाई जगडा और मारपीट का है इसलिए इने WWF की कुष्टी पसंद है खूब बहुत खूब इसलिए राइट आंसर थैंक यू, थैंक यू इनसे कहो सीधा सीधा जवाब दे गुमाफिरा के बोलने की क्या सब्सक्राइब? और अब आखरी सवाल प्रीती को दुनिया के साथ अजूबों में से कौन सा अजूबा सबसे स्यादा पसंद है? माफी चाहता हूं लेकिन ये जवाब भी मुझे कुछ गुमाफिरा करी देना पड़ेगा हाँ, हाँ, चलेगा इने जो अजूबा पसंद है वो इनकी समझ से बिलकुल अलग है ये खुद तो प्यार के नाम से भी नफरत करती है और पसंद, उस अजूबे को करती है जो प्यार की निशानी है यानि सिंबल आफ लव ताज महल इस साथ के मिस्टर वैलंटाइन है मिस्टर विकी दोस्तों, मिस्टर वैलंटाइन ने तो तीन मामूली से सवाल पूछे वैसे आज वैलंटाइन के दिन सवाल ही पूछने थे तो दिल जिगर जान के पूछती तो मैं वो भी बता देता के इनकी दिल में क्या है माई फुट देखो, तुम्हारे सीने में जो दिल है वो हिंदुस्तानी है और हिंदुस्तानी दिल आवारा नहीं होता ये चाहता तो सारी दुनिया को है लेकिन मिटता किसी हिंदुस्तानी पर है आज के वैलंटाइन दे में आप सब शामिल हो सकते हैं कम ओुटी, कम ओुटी तेरा रंग बले बले तेरी चाल बले-बले तेरा रूप बले-ले देखा तुझे तुम्हे प्यार हो गया तेरे खयालों में ये दिल खो गया ओ नई ओ नई ओ, ओ नई ओ, ओ नई ओ, मैंनो दिल तेरा नई ओ चाईदा ओ नई ओ नई ओ, मैंनो दिल तेरा नई ओ चाईदा एक तु ही मेरे नाल नई ओ जजदा हाँ ढोल जानी ढोल जानी मेरे पास आदरी महरवानी जूट बोलना जूट बोलना नियत में है तिरे बैमानी ओई, कुड़ी तेरी छीट दीदुपटा तेरा लेरिया कुट्टी तेरी छीट दीदू पट्टा तेरा लेरिया हिंदुस्तानी रानी बंजारा जाकी तु गोरिया मैं कुड़ी पंजाब दी मेरा रेशं बरू मालवे मैं कुड़ी पंजाब दी मेरा रेशं बरू मालवे जिंदगी बर भूलेका ना कर दो भी वो हाल वे ओ नईयो नईयो ओ नईयो तेरे बिन दिल नईयो लगदा तुझे देखते ही हाई दिल मेरा नचदा ना देख चलने चलने दिल फेक चलने चलने मुझे छोड़ चलने चलने ना छेन चलने फाकल दीवाना दिलदार हो गया इसको संभलो ये बेकार हो गया मेरा यार बले बले दिलदार बले बले इनकार बले बले इकरार बले बले देखा तुझे तो मुझे प्यार हो गया तेरे खयालों में ये दिल खो गया हो नयो नयो तेरे बिन दिल नयो लगता तुझे देखते ही हारे दिल मेरा नचता तुझे देखना चीतल मैं उसे नहीं छोड़ूंगी बिल्कुल मत छोड़ना इतना हैंसम इतना इंटेलिजेंट लड़का दुबारा नहीं मिलेगा बख्वास मत कर शीतल उसने मेरे तीन सवाल का जवाब कर दे दिया तुझे गवार को इंटेलिजन समझने लगी हां कमाल कर दिया उसने तो वह बाते भी बता दी जो मैंने नहीं बताई थी क्या यह सारी बात तुने उसे बताई की अहां यह शीतल की मैं तो छोड़ूंगी न बेसे बताई एक आए कुणे और स्चुलाव पहरां प्रुद की आए कि क्या आए कुणे बख़्शाए कि इसक्शाए का प्रुद की जोड़ूंगी प्रुथा संवे दिया उसे गवाल सेलेंगे इस विदी अवारा है बताई है प्रुद दूए कि अवा प्रुद नह्मा हाँ वाइटा यह सर टेबल नमर साथ कौन सा है टेबल नमर साथ वो है लेकिन साहब उस वर बैठना मत यह ले तेरी पेपसी थैंक्स तुम हाम है तुम्हारा कोई भाई है हां जुडवा हां विचारा ना जाने कहां कहां भटक रहा है तुम्हारे लिए कहां है वो ट्राफिक हवलदार बन गया है वो अरे वो मैं ही था पर तुम तो पुलीस में थे पुलीस में था उनोखरी करके भी देख लिया मकर मोहन का सोन से कोई मिलन नहीं वा फिर यह बेटर बन गया मैं उसे एक चीज का बहुत शौक था मुद्रा सुनने का और यह तो अंग्रेजी मुद्रा चलता है इसलिए मैं न अगल यहां पिया क्या कि कहीं तूने तो इसे नहीं बता था कि हम यहां आने वाले तेरी कसम मैंने इस बर कुछ नहीं बताया आप इस तेबर बैसकते हो क्योंकि यह जोजो की टेबल है कौन जोजो अरे शेहर के सबसे खतरनाक आजिका बेटा वो हमेशा हस्ता रहता है हस्ता तो सहथ के लिए अच्छा होता है हस्ता सहथ के लिए अच्छा होता है ये मैं भी जानता हूँ लेकिन जब उसकी हसी रुख जाती है न तो लोगों की सहथ के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होता है जब उसकी टेबल पर कोई और बैड़ जाता है ना, तो उसकी एकदम से रुख जाती है फिर जानते हो, क्या होता है? क्या होता है? यह होता है यह और इनका कसुछ सिर्फ इतना ही था कि यह लोग इस टेबल पर बैड़ गए थे बस जो जो ने देखा और इनको मार फाड़ कर कट्पिस बना दिया आइडिया शीटल हां इसको पिटवाने का इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा अरे रहने दे कई ऐसा ना हो स था किया पाध है सूर्ज संध में जोएन प्लीस हाँ हाँ बैठिये बैठिये अंश्यक्य दियव होता है उसके सारे जाहां थे क्या हुआते है Practice तो चाहिए बैट को साथ इए सात नमर्ट टेबल का मैंनेजर हूं आप यहाँ से प्लीज उड़ जाए यह तेबल रिजर्वड है अगर यह तेबल रिजर्व थी तो आपको इस टेबल पर रिजर्व की प्लेट लगानी चाहिए थी आप लोग नहीं जानते, जो जो बहुत डेंजरिस आप है, आप क्या समझते हैं, अगर वो डेंजरिस है, तो Mr. Vicky भी डबल डेंजरिस है, क्यों Vicky? अब तो यहां से बिल्कुल ही अटेंगे, जाये जो जो आये या भूभू है Come on baby, dance, dance baby हुआ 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 हुँ हुँ niece आए, आए, बटिये पैठिए पैठिए एक्सक्यूज मी प्लीज लगता है ने आपकी शकल पसंद नहीं आए ऐसा फसाया है कि यहां से सीधा होस्पिरिल जाएगा अरे चल चल रबनान कि mówią हाहाहा ए哎 हाहाहा हाहा आ रबना हाँ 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 नहीं तका निगल गए पदफुख लगी है अदिगल पड़ा अदिगल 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 मर गए शीतल हम जरा ये क्या गए? तुम अपनी आवकाद प्या गए? माना कि ये हमें फसाना चाहती थी इसका ये मतलब नहीं कि इसे अपने बाप का माल समझ कर ले जाओ कि क्या हुँ दित एजद में, कि का ये जाओ खबा जो तो जो जो करो तुम्हारी वज़ा से जो उनका नुकसान हुआ है उसके पैसे दो आज के बाद तु हसेगा तो लोग तुछ पे हसेंगे ए भाई होटल के नुकसान के पैसे तो मुझे बिल गए लेकिन इसके बदले में जो जो का बाप तेरा बहुत नुकसान करेगा यही तो मैं चाहता हूँ कि चल चल उससे मिलते हैं कि अब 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 तुनिये अब बहुत दर्द हो रहा है यह लोग पचास जॉलर इलाज के लिए कम है शीतल आजकल महंगाई का जमाना है कोई बात नहीं यह आप पूरे पांच सु रख लें किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाना ओए मैडम मैंने आपको जो जो जैसे खतरना गुंडे से बचाया आपके लिए अपनी जान हतेली पर रखके उसके उसके गुंडों से जंग लड़ी इतना खून भाया इतने जखम खाए और आप शुक्रिया अधा करने के जगा मेरी इंसल्ट कर रही है कमाल है काम लोफर के और बाते सोल्जर की बिलकुल ए जा के अपनी शकल आएने में देखो बड़ा आया सोल्जर बनने चल शीतल और हां यह जो ट्रमेटर सॉस है ना इसे साफ करना मत भूलना हम बड़ी घटी है हलो हलो कौन वही जो तुम्हारी हिमत कैसे मुझे फोन करने की देखिये बड़ी मुश्की से दिल की सारी ताके जामा करके उंगलियों को दी है ताकि तुम्हा नंबर डायल कर सके प्लीज बिना बात के फोन मद बंद करना है चीक है जल्दी बताओ क्या बात है मैं हमेशा के लिए इंडिया जा रहा हो इसलिए आखरी बार मिलना चाहता हूँ क्या तुम हमेशा के इंडिया जा रहो हाँ येस, तो तुम मुझसे आखरी बर मिलना चाहते हो ना, हाँ, ओल्राइट, ठीक है, आजाओ, आजाओ, आगया, आओ, ये क्या बत्तम इजी है, वो क्या है कि, वाक्त बहुत कम है न, इसलिए एक एक सेकंड बचा रहा हूं, ठीक है, बोलो क्यों मिलना चाहते हो, ये कार्ड देना था, कार्ड, मेरी शादी का, किस बचारी लड़की की किसमत फूट रही है, इसकी, तो मिस लड़की से शादी करोगे, नहीं, नहीं, मैं कुछ नहीं करूँगा, जो कुछ करेगी, यही करेगी, लेकिन तुम शादी के लिए रासी कैसे हुए, क्या करूँ, मजबूर कैसी मजबूरी, काई में बहुञा ट्विस्ट है, तूम काऌ, तू बैठ के सुना, छीख है, पृ firing बात यह है कि के एक, म incredरे पिताजी और पिताजी के पिताजी के अचकी भी दोस्त है, और मेरे पिताजी के पिताजी और इसके पिताजी विताजी भी दोस्त है, और सके पिताजी के पिताजी ने मेरे पिताजी के पिताजी से वरते समय ये वाता लिया था कि मेरे पिताजी और इसके पिताजी की दोस्ती चार पीडि तक चलाने के लिए मेरी शादी इससे करवा देंगे अब तुम्हें बताओ मैं क्या कर सकता हूँ पिताजी को टाल नी सकता हूँ पिताजी पिताजी को टाल नी सकता हूँ ये शादी टाल नी सकती ही ये तो अटेल है बिल्कुल अटेल समझ गई फैमिली प्राब्लम अच्छा मैं क्या कर सकते हूँ इसमें एक प्रेसंट देदो क्या प्रेसंट चाहिए अपने एक हसी मुस्कुराती हुई शाम देदो जिसकी याद आने वाले जिंदगी के अंधेरे में उजाला फैलाते बोलो मिलोगी ना ओके आदमी नशे में कभी जूटने बोलता गर्रेक्ट बोली ने सकता वो सिग्नल पर तुम्हारे गाड़ी मेरी गाड़ी से ठक्रा गई थी वो ठक्राई थोड़ी थी वो तो मैंने जानबूच कर ठोकी थी हैं जानबूच कर ठोकी थी क्या करता तुमसे दोस्ती जो करनी थी आए Дोस्ती के लिए मिलना जुरू रही था और मिल्दी के लिए पहला जुरू नहीग है एसलिए ठाप्यू-पॉ और मेरी TAL लाइट डाउं सो लेकिन यो दोस्ती करने का तरीका गलत था DR यूकर्प और वो पैसे देने का तरीका तो बिलकुल गलत था वो क्या है कि लाव का एक्सपिरेंच नहीं था ना भाई तो ठीक है अब एक बात मैं भी तुम्हें बताती हूं बोलो होटेल लिटल इंडिया में मैंने तुमको चड़ा कर जियो जो से लड़वाया था है बहुत बुरी बात है हां वो क्या है की एक्सपिरेंस नहीं था ना भई फिर ठीक है बैठो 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 याँ ने तुम्हेर इतना परेशान किया है उसके लिए sorry bola मेंने भी बोला है ल को हमें दूसरे को अभी शर्य बोलते हैं इक मरिट तुम्हारी है कंट्री में शौरी अईसे नहीं बोलते हैं गॉता जात पर केसे ड़ुटे हैं白ा यह सब क्या कर रहा है यह सब एक दूसरे को साथरी बोल रहा है है इच्छा हुआ तुमने बता दिया वरना मैं तो कुछ और ही समझ रहीती है चलो हम भी एक दूसरे को सॉरी बोलते हैं हां रेडी वान टू त्री जब दो लोग एक दूसरे को सॉरी बोलते हैं तो उनकी ना क्यों नहीं टकराती अरे या यह किस गलेट टाइम पे ना कड़ाई है तो मैं नहीं मालब कोई बात नहीं हम किसी और सब पूछते हैं अरे भाई साब बात बताईए जब एक लड़का लड़की एक दूसरे को सॉरी बोलते हैं तो उनकी ना क्यों नहीं टकराती अरे कुछ तो बोलो माफ की जिए मैं इस शहर में नहीं आया हूं कोई बात नहीं हम किसी समझदार आदमी से पूछते हैं किते जाना जी जाना किते भी नहीं सरदार जी सिर्फ एक गल पुछनी है ओए क्या दास पुछो पंदरा पुछो जब लड़का लड़की एक दूसरे को सॉरी बोलते हैं तो उनकी ना क्यों नहीं टकराती क्या सोच रहो पाजी यह कोई सरगारी राज थोड़े ही है मैं ए सोच रहा कि मेरे 20 साल होगे शादी नूँ आज तक मैंने अपने बीवी नूँ सौरी नहीं बोल लिया मैंनू किसा पता लगेगा कि ना क्यों नी टकरांदी और मेरी गाल मनों और तुसी दोनों जड़े आना आप अभी सौरी बोलके देख लो फिर पता चाल जाएग ना क्यों नी टकरांदी मैं आज कार जाके बीवी नूँ बोलांगा सौरी और देखांगा ना किते टकरांदी है यह फिर गड़ी उथा ही जांदी है क्या समझदारी की बात कही है दर चला हम भी एक दूसरे को सौरी बोलके देखते हैं क्यों इसलिए कि सौरी उसी को बोलते हैं जिससे शादी करते हैं मैं भी तो उसी को सौरी बोल रहा हूं जिससे शादी करूँगा याकीन नहीं आता तो काट देख लो आई लव य प्रीटी अली कहा गया जिसकी आखो में तुम सुमा चुकी हो वो किसी और से शादी कैसे कर सकता है फिर भी अगर तुम्हे मेरा प्यार मन्जूर नहीं तो इसे भाड़ कर चली जाना मैं हमेशा के लिए तुम से दूर चला चाहूँगा और अगर नहीं तो आखे बंद कर के दिल में कहना I love you मैं पर सामने आ जाँगा लोफ एज, लोफ Boulder लड श हमिय उपड़ा कि तो समय ही मैंगा हम... हे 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 ला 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 यू मिला के नजर कहे के जादू गरी देखे दरदे जिगर आगे देछे डोलकर सोचर सोचर मिठी बातें बोलकर दिल तु चुरा ले गया सोचर सोचर मिठी बातें बोलकर दिल तु चुरा ले गया सोज़ सोज़ निची बाते बोलकर दिल तु चुरा ले जया ओ यो मिला के नजर करके जादू गरी देखे दरते जिगर आगे पीछे डोलकर सोज़ सोज़ मिधी पाते बोलकर दिल तेरा उड़ा ले गया देखे पाते बोलकर दिल तु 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 मेरी जा बन गई अजी क्यों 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 मुझे त्यार हो गया यो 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 इकरार हो गया कसम से तु बड़ा जोटा ओ सनम तुने मुझे लुटा ओ यो यो मिला के नजर करके जादू करें देखे धरते जिगर आगे पीछे डोलकर सोल जा सोल जा मिझी बते बोलकर दिल तु चुरा ले गया मेरे पास तो ज़रा जा, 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 कोई प्यास न जगा क्या, क्या, कोई दर्द उठा क्या हाँ, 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 मेरा हाल है बुरा तुझे आए कोई जादू मेरा मुझे पे नहीं काबू हे यो मिला के नजर करके जादू गरी देखे दर्दे जिगर आगे पीछे डोलकर सोजर, सोजर, मिठी पाते बोलकर दिल तेरा उडा ले गया सोजर, सोजर, मिठी पाते बोलकर दिल तो चुरा ले गया सोजर, सोजर, मिठी पाते बोलकर दिल तेरा उडा ले गया सोजर, सोजर, मिठी पाते बोलकर सोजर, सोजर, मिठी पाते बोलकर प्रीथी, कै तुम भी वही सोच रही जो मैं सोच रहा हूँ तो फिर सोचना क्या, चलो अंदर जा के हम भी शादी कर लेते हैं इसके लिए तुमें मेरे पापा से बात करनी पड़ेगी ठीक है तो उनसे भी बात कर लेते हैं कहां है वो हलो हलो, मैं डालेंग बिटा, हाव आई यू पापा, वेरी हापी मुझे आप से किसी को मिलवाना है उसी हैंसम यंग मैन को न, जो इस वक्त तुमारे साथ है कमार है पापा, आपको किसे बता चला हमें तो ये भी मालूम है कि इस वक्त उसने कौन से रंके कपड़े पहने हैं एक अच्छे पापा की तरह हम तुम्हारी हर खबर रखते हैं किससे मिल रही हो, कहां जा रही हो और कान तुमसे मिल रहा है अच्छा ये बताओ, तुम आ कव रही हो आजी पापा, आई लाव यू आई लाव यू चुपटा आउ परताप आओ, कैसे हो एकड़म फिट और तुम बलदेव हम राका आई जी हमारे भाईया सलामत रहें हम तो फिट आई फिट है कहो, कहें मिलना चाहते थे एक बुरी खबर है अरे हम जानता हूं जी आप यही कहना चाहते हो न, कि जस्वंद मर चुका है नाई, उससे भी ज़्यादा बुरी खबर है रिपोर्ट मिली है कि उससे खत्म करवाने वाला डीके है डीके? बिलकुल गलत है जी डीके साहब अपने 25 साल पुराने पार्टनर को कभी नहीं मार सकते डीके दौलत के लिए कुछ भी कर सकता है चलो मान भी लिया कि डीके साहब ने मरवाया तब भी बहुत अच्छा किया अगर उजस्वन जिन्दा पकड़ा जाता तो पुलीस उसे मार मार के सब उगलवाय लेती और फिर हमें हत्कणियां पाइना कर लई जाती इंडिया इलियो समझने की कोशिश करो विरेन कहीं ऐसा न हो कि वो हम दोनों को भी खतम करवा दे अरे हमें खतम करा देगा तो अमरीका और उरब से हत्यार जमा करके उसे इंडिया में काउन सप्लाइ करेगा उसका बाप मेरी बात मानो विरेन डीके के इरादे शुरू से ठीक नहीं थे इसलिए तो उसने हमें आज तक अपना पता नहीं बताया वो जब चाहिए हम तक पहुंच सकता है लेकिन हम हम उस तक नहीं पहुंच सकते तो तुम का चाहते हो हम का करें इससे पहले कि वो वार करे हमें डीके को खत्म कर देना चाहिए वैसे आइडिया बुरा नहीं है हम चार पार्टनर थे जस्वंत मारा गया बचे तीन बीके को हम मारेंगे बचे दो फिर तुम हमरी जान ले दोगे बचे तुम अरे हमका भवानी गाउं का भाहिया समझा है काजी फूट डाल कर पूरा और्गनाईज़ेशन अरपना चाते हो इरादे डीके साब के नाहीं हमका तुम्रे अच्छे नहीं लग रहे हैं जबान समाल वरना परताब बाबू अपना हाथ समाल लिए अगर उंगलियां ट्रिकर पर गई तो उंगलियां ढूंडते रह जाओगे हम जस्वंत नहीं हूँ परताब सिंग एक तो इतनी आसानी से मरूंगा नाही और अगर मर भी गया तो पुलीस डेपार्टमेंट की एक फायल अगवार की खबर नहीं बनूंगा अगर तुम्रे पास हमरे कामों की फायल है तो हमरे पास भी तुम्रे कामों की फायल है हमरे मरती हूँ फायल पुलीस में पहुंच जाएगी क्या बात है जी हतियार देखके टून बदल दिये रोने की जगा हस रहे हैं हाई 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 मान गये दोस्त मान गये तुम्हें हमने डीके को मारनेगी बात is लिक कही क्योंकि हम यहाद जानझा नहीं अगर उसे मारने में तुम्हारा हाथ होता तो तुम मेरी बात जरूर मान लेते fascinated तो कहो, कहा नतीजें पर पहुंचे हो? यही, कि तुम नहीं बदले, दोस्त. वही बीच साल पुराने दोस्तों के दोस्त हो, हम तीन पार्टनर्स को कोई अलग नहीं कर सकता. सिवाए मौत के. हाँ, सिवाए मौत के. विकी, वो आइलन देख रहे हो ना? वो पापा ने मेरे पुछले बर्दे पर खरीदा था. और वो देखो, वो आला आइलन. वो सबसे पहले बर्दे पर लिया था. अच्छा, इसका मतलब तुम्हारे बापा हर बर्दे पर एक नए आइलन खरीदाते? हाँ, और वो भी और मेरे नाम पर. यह बात किसी और से कभी मत कहना क्यों तुम्हारी उमर मालूम हो जाएगी यू विकी वो दिखो वो रहे मेरे पापा हाई से विकी का नाम वी वार्ण पड़ गया जब ये मीरो दूर से मेरे कपड़ो का रंग जान सकते हैं तो नाम भी जान सकतें बेटी का Рिश्ठा जोडने के लिए सर्फ नाम een नहीं काम भी देखा जाता है पापा यह जो भी काम करते हैं कमाल का करते हैं अच्छा तो फिर इनका कमाल भी देख लेते हैं बेटी तुम ज़र अंदर जाओ मुझे कुछ इनसे काम की बात करनी है ओके अधर विकी पहले यह बताओ जैस्वंद को मारने का कउंट्रैक्ट तुम्हें किस ने दिया था तो आप मेरे काम के अबारे में भी जानते है खे? अब मेरे असूल के अबारे में भी जान लीचे मैं कॉंट्राइक लेते वक्त पैसा देखता हूँ पैसे देने वाले को नहीं तब तो तुमने उसे भी नहीं धेखा होगा जिसने तुम्हें मेरी बेटी के साथ महबत का खेल खेलने का कांट्रेक्ट दिया प्राताब सहाब, मैं कांट्रेक्ट सिर्फ खून करने का लेता हूँ महबत के खेल खेलने का नहीं प्रीथी और मेरा प्यार कोई खेल नहीं चलो ये मान भी लिया जाए फिर भी कोई बाप ऐसे आदमी के हाथ में अपनी बेटी का हाथ नहीं देगा जिसके हाथ खून से रंगे हो अगर मेरे हाथ खून से रंगे हैं तो आपके कौन से दूद के धुले हैं मैं भी आपकी असलिये चानता हूँ हम दोनों की बिरादरी एक ही है बिरादरी एक जरूर है लेकिन हैसित नहीं जिस बिजनस में तुम किराए के एक टट्टू हो उस बिजनस का मैं शेर हूँ मेरी बेटी के साथ आये हो इसलिए यहां तक पहुंच सके हो वरना मेरी इफाज़त करने वाले मेरे ये कुटे तुमारी हड्डियां भी मुझ तक नहीं पहुंचने देते पहली बार देख रहा हूँ कि शेर की इफाज़त कुटे करते है मेरी दो बाते सुनिए आज के जबाने में शेर सिर्फ दो ही जगा इफाज़त से रह सकते है एक सरकिस में और दूसरा चिडिया घर में और दूसरी बात हैसियत की तो मेरी हैसियत वो है कि मैं आपको उस जगा पर पहुंचा सकता हूँ जिसका खाब तो आप 20 साल से देख रहे हैं लेकिन उस तक कभी पहुंच नहीं सकते मतलब कि बातने में है कि अप्रिष जिए इसफेशाब। कि बातने पहुंच घर आपकर है यिए पिर आप कहा है हिखτα depreciate, भफायग को ज़ए परमेरियन पिल्ले इता हैं आपको पने बाप बुलडक को ड़ी हुआ पैड हमको हे पने पल्लम होख पार मुन परमेरियन पिला बोलता है और अहरां का बुलडग है भुल लोक बोला थाल नो नर्वस आज़ाएगा अमारा कुट्टो को नहीं टाइगर का फैमली है अबे डर किया वोलते का आई नहीं है हलो अबेस थेता है कि नहीं है अब अपने अब से नहीं बात कर रहा हो उँ भई तुम से बात कर रहा हूं कमाल है, हम इतनी देर से बखबख कर रहा हूँ अरा भाई, हम पागल नहीं हूँ, कुछ तो बोलो टोटल 8500, प्लस 100% टैक्स का बोला? कुल मिलाकर 17000, राउंड फिगर 20,000 अबे तु किस फिगर को राउंड और स्क्वेर कर रहा है? यह उस तोड़ फोड की फिगर है, जो तुम्हारा बेटा मेरे घर पर करके गया है तो तु हमसे रुपया लेगा? रुपया नहीं, डॉलर और सुनो, तीन बज कर पचपर मिनिट पर मेरा बिल तुम्हारे पास पहुचेगा ठीक चार बजे में कैश लेने आऊँगा और चार बज कर पांच मिनिट पर चला जाऊँगा लेन देन का वक्त सिर्फ तस मिनिट का होगा और उस तस मिनिट को तुम बहुत सीरिसली लेना, समझे? क्या हो ड़र? अरे कुछ नहीं बखवास कर रहा है वो कहता है तीन बच कर पच्पन मिनट पर बिल बेज़ेगा दस मिनट पर पैसा लेकर चला जाएगा जैसे हम यहाँ पैसा देने के लिए बैठे हैं गधे हैं हम अरे हाँ सुनो, यह भाई, वो हत्यार खरीदने वाले आगए होगे तरह उनको यहाँ ले, आप कुछ कामाम करें जैन्टिल्मैन हमारे पास मशीन गने मौजर, AK-47, AK-56, AK-98 जो अभी तक फैक्ट्री से बाहर नहीं निकली है आप भिलीव नहीं करेंगे सबके दो-दो लाग पीसे हैं आपको इतनी गन्स चाहिए, वी विल सेंड यू नेक्स्ट यह पाइप गन है, पाइप गन याने की नल्ली गन, यह नल्ली फोड़ देती है हर पाइप गन के आडर पर एक दरजन हमाम साबन फिर ही मिलेगा ओ हमाम अब इने जरा हमारा बम सेक्शन तु दिखाओ वाव, गुद एडिया तु दिस्प्लेई बम अच्छा तरीका है बम का प्रचार करने का, थैंक्यू टाइट, येस, तीन पस्पन, तीन पस्पन चो कि रिलेगा बमी रुड्चा इस एस लिया बम्ाव, हूरा, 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 हूराime और मboysण लखाद पुन की रिंड है, दाड तरो मत वो पॉम नहीं पिल है अरे तू क्या समझता है हम डर गया हूँ अरे दिन रात हम ऐसे बंप से खेलता हूँ इसी का बिजनेस करता हूँ कहा है तू जॉन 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 क्या हूँ अडाड वो नीचे आचुका है उसे बोल मैं लिफ से उपर आ रहा हूँ इस कमिंग बाइ लिफ्ट क्या यस सर् पर रहा हुआ क्या है तॉन जॉन खिब एग अडव यस्जश जॉन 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 आप खदन già बडं़! बडं़! तो बखुबाए अक्षित झाशी जाशी तरम Teror जरम которого हो कि झाशी भुझित कि कि झाशी जाशınız जोजो तूने तो कमाल कर दिया हम तो तुछे नालाइक समझते थे मगर तू तू तो बहुत होसियार निकला तिरी जितनी भी तारीफ करी जाये ना तो कम है और तू तू हमका बोल्डाग कहा था डाग चाहे काटे या चाटे दोनों ही खतरनाक होता है इसकी पिस्टल खाली है यह दादी परना गोली चलेगी कनपटी पर और खून कहीं और से निकलेगा पैसे कड़िसे प्राफ प्राफ से जाख थे जाँ हुएु康ा Mein थैं हुएु象 हुएु हुएु celebrity करल जब्सार जबो이지 और यह λाटेशों करते में एक चालिय्स तुन दून वी एस्पाली और भाई जनल में यह वह भीया जोप्टनेटल Quran इस अब अस्पताल में का कर रहे हैं किसी की लाश लाने गए हैं ये सब को एड हो गया यूनो टाओ ये सब वो एक इंडियन छोकरे की वज़े से हुआ पहले तो उसने हमारा दाज जलाया फिर उसने हमारे आदमी की पिटाई की और तो और हमको बमरें कुटा का और इनको परमीर चक्र लेकर लाउटा है ताओ वो मामूली चोक्र नहीं है अरे मामूली नहीं तो का किंग कांग है हमरी बेजती की कहानी फायल गई तो लाउट कर पट्ना भी न जा सकेंगे जाओ हमरी निसांची को लेकर जाओ का कहते उसे साब सूटर और कहे देते हैं बिना हराम खोर की मा आ रही है तब तो हवाई अड़ा पर उसको रिसीव करने जरूर जाएगा हुँआ किंगा झाल किंगा थाबborg हुआ। अब जड मारूगा यह धी विंग कर दाओर ना आपके वारे जो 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 मार जो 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 पीज़ागा है स्ला अभार शेट ये कमबक्त कहा से आगया अब मार जोचो अब मार जोचो अब मार जोचो अब शांती भावी तो रुख जा जोचो क्या हो डाड अरे ये तो हमरी शांती भावी है कि इसका मतलब ये हमरे बड़ा भाईया का बेटा है तेरे ताव का बेटा अपना खून है ये अपना खून अरे ये खुश खबरी बड़ा भाईया सुनेंगे ना तो पट्टा की सारी जायदाद हमरे नाम कर देंगे हाँ सुनें के तो खुश हो जाएंगे सांती यहां आस्ट्राइलिया में हाँ भाईया हम सच कह रहा हूं जो लड़का को मानने हम एरपोर्ट गए थे ना उहीं तुम्हारा बेटा है विक्की अमरा बेटा है अपनी सांती हमको तो विश्वास नहीं आ रहा है बल देओ का तू सच कह रहा है रहे हैं यहां भाईय अपना बेटा सांती आप गलत पते पर आये हैं यहां आपकी बीवी नहीं विक्की की मा रहती है अरे जराई यह तो सोचो कि इतने साल बाद परदेश में किसमत ने हम सब को कहे मिलाया है इसलिए नग कि हम सब साथ रहूं और बाप के रहते हुए भी एक अनात बने बेटे को उसका बाप मिल जाए अनात तो वह होते हैं जिनके सर से मा और बाप दोनों का साया उठ जाता है और विक्की की मा तो अभी भी जिन्दा है अब जिद मत करो सांती आज हमरे पास इतना दौलत है कि हम दुनिया में जो चाहे खरीच सकता हूं तो जाइए इस दौलत से एक जो इनसान अपनी धर्ती मैया की मान मर्यादा को बेच डाले जो हजारों बेगुनाओं की मौत के जिमितदार हो वो माफी के नहीं सजा के हकदार होते हैं आप सब जा सकते हैं सांती सांती अमरी बात तो सुनो सांती भाइया यही है आपका बेटा भिक्की पेटा पेटा तुम हमका नहीं जानता हूं मैंने सब सुन लिया है पेटा पेटा हमसे नाराज मत होना हम 20 साल से तुम रे लिए तड़प रहा हूं मैं भी अपने पाप के लिए 20 साल से तड़प रहा हूं कि देखा भाया अपना खून आखर अपनो होता है यस थाओ प्लाडीज आफ्टर और ब्लाड बस अब किसी तरह सांती भी मान जाए तो माह की सिम्हेदारी आप मुझ पर छोड़ दीजिए मैं उने मना लूंगा अरे बल्दयों बल्दय फॉरण एक सांधार पार्टी का इंत वेलकम वेलकम दिस इस मैं संभी की मिस्टर माशल प्ली सिट आउं इंजो यॉर्सेल आसिंगानिया साहिव सिंगानिया साहिव तुम यस मैं तुम्हरा कोई भाई है हां चुडवा भाई हां कुम के मेले में खो गया था हां अरे तो फिर यहां क्या कर रहे हो विचारा इंडिया से तुम्हें ढून्या है कभी ट्राम कंड़कर बन जाता है कभी बेटर बन जाता है कभी कभी बैंड मेंटर बनता है अरे यार तुमको बार बार महीं मिलता हूं क्या मैंने सोचा मेरा बस बगलर बन गया होगा यहां तो पाठिया माड़ियां होती रहती है कई ने मुझे नाज से काते मिल जाएगा यह बगवान तुन्हे तुन्हें कुम का मेला क्यों बनाया है यह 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 अरे आओ परताप, आओ, आओ, बेलकाम, बेलकाम. हलो वरेन, अरे बलदेब, कैसे हो? हम बिलकुर ठीक हैं. ये मेरी बेटी, ये पृती. हलो, अंकेर. हलो, अरे, इतनी बड़ी हो गई हो, कहां रहती हो? हमने कभी देखाई नहीं तुम्हें? वो यूनिवर्सिटी में बढ़ती हो ना, इसलिए अलग रहती हैं. भाई, बहुत-बहुत मुबारख हो. 20 साल बाद तुम्हें तुम्हारी बीवी और बेटा मिल गया हैं? कहा हैं वो? सांती तो इस पार्टी में नहीं आ सकी. हमरे बेटे से मिलवाता हूँ. अरे बिकी बेटा, जरा या हो. इक्स्क्यूज मी. यह तुम्हारा बेटा है? हाँ, जटका खा गए ना हमरा बेटा देखकर. कैसे ना खाते? कल तक परताब बाबू हर बात में हमरे बराबर थे. अगर हमार बच्वा के आ जाने के बाद, हमरी ताकत दुग्री नहीं, चाउगनी हो गई है, चाउगनी. नहीं, चाचू. जटका तो दुश्मनों को लगता है, दोस्तों को नहीं. और प्रताब साब तो हमारे दोस्त हैं, दुश्मन नहीं. तैंक यू. पंग्राइजूलेशन. इसका मतलब हमरा बेटा अकेला नहीं आया है, बहु साथ लाया है. अरे बल देख का रहे हो, फोरन सेंपेन खुलवाओ, आज तो डबल खुशी का मोका है. प्रताइजूलेशन. महफिल में बार बार उन पे नजर गई है, महफिल में बार बार उन पे नजर गई हमने पचाई लाग, पिर भी उधर गई मैं क्या करूँ? दिल क्या करे, मैं क्या करूँ मैसिल में बार बार उन पे नजर गई हां मैसिल में बार बार उन पे नजर गई हमने बचाई लाख फिर भी उधर गई मैं क्या करूं, दिल क्या करें, मैं क्या करूं ये मौसम आया है, दिल बर कितने साल में मेरा दिल खोया है, तेरे ही खयाल में ना तो मेरा दोश है, ना तेरा खुसूर है मुझ पे जो चाया है, तेरा ही सुरूर है आहा, ला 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 आई तो सामने, धड़कन थहर गई हमने बचाई लाग, फिर भी उधर गई मैं क्या करूँ, दिल क्या करे, मैं क्या करूँ सोल जा, सोल जा, मिठी बाते बोलकर, दिल तू चुरा ले गया सोल जा, सोल जा, मिठी बाते बोलकर, दिल तेरा उड़ा ले गया तनहाई कहती है कुछ मीना कहना है बाहों में सोनना है बलकों में रहना है सासों को बांधा है सासों की दोर से तोड़े ना तूटेगी दुनिया के जोर से ला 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 दा मन में तूटके मैं तो बिखर गई हमने बचाई ला फिर भी उधर गई मैं क्या करूँ दिल क्या करें मैं क्या करूँ टैड हम कहा जा रहे हैं पेटा तुम हमरे वारिस हो इस लिए का पता किसी और को तो का हम रे भाई बलदेव को भी ना ही है बेटा हम तुमको यह इस लिए लाया हूँ ताकि हम तुम्हें अपना बिजनिस का राज बता सकूं आकर तुम ही को तो हमरा बिजनिस समालना है आओ आओ बेटे आओ आज हम बहुत खुस हूँ, बहुत खुस तुमने एक दिन में हमरी सालों की तमना पूरी कर दी बेटे हर बाप की तमना होती है कि वो अपने बेटे की शादी करे अरे इसलिए नहीं जी बलकि इसलिए कि तुमने उस कमीने परताप की बेटी से प्यार करके उस हराम जादे को हमरे कदमों मिला दिया ये आप क्या कह रहे हैं? प्रताप साब तो आपके दोस्त है? अरे कहे का दोस्त उटो ऐसा दोस्त है जो मौका मिले तो दोस्त का भी गोस्त खा जाए लेकिन हम भी कम नहीं हूँ उजादू गर की कहानी सुनी होगी जिसकी जान एक तोता में थी वैसे ही परताप की जान हमरे मुठी में है मैं समझा नहीं अरे वही समझाने तो हम तुमें यहां लाया हूँ ठेरो इए उटोता जिसमें परताप के सारे काले कर्टूतों का सबूत दिन और तारीक के साथ लिखाऊंग यह देखो यह हमरा तीसरा पार्टनर जस्वन्त यह अब इस दुन्या में नहीं रहा और यह रहा हमरा चोथा पार्टनर ढीके यह अब इंडिया में रहता है आपने सही कहा परताप सिंग की जान पाके आपकी मुठी में लेकिन बेटा परिसानी यह है कि सुस्री हमरी जान भी उसकी मुठी में हाए हमरी भी ऐसी ही एक फायल परताप के पास है इसी लिए तो उसे समदी बनाने के लिए तयार हुआ हूँ ताकि दामाद बनकर तुम उसके पास से हमरी उप फायल निकाल कर ले आओ फिर देखना हम कैसे समदी बनकर उस कुत्ते का समाधी बनाता हूँ और फिर अपना सारा बोच तुम्हारे कांधे पर डालकर चैन की नीन सोंगा वो बेटा ही क्या जो अपने बाप को चैन की नीन न सोला सके प्रुम्हारे का बाप को बहुआ है झाल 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 पुझ झाल झाल कि इक ही ए? find out who owns this ship good morning Chachu good morning Bacchua good morning Jojo good morning big brother Chachu, यहाँ कर दिए से धकार फ्डिवार्दी काए? अब हम काए Bacchua , तुम भेल नहीं करो के, तुम उना खुका है तूना थुर्णी हुआ है मगर किसी को कुछ पता होता भी तो बताएंगे ना कि तुम्हाई पिताजी कहा है हलो भिक्की कहा बोल रहें जी हाँ हाँ इधरी है जाएगा कहां भिक्की इधर आओ अब तुम बचकर कहीं नहीं जा सकते तुम्हारा राज खुल गया है लड़के राज कौन सा राज कुदाई सुन लो हलो हलो तुम हो नर्वस आगए जैना क्या आपको याद है आज एक लड़की का बर्द्दे है नहीं तो किस लड़की का है एक भुली भाली सी लड़की जो एक बुद्धो भुलककर लड़के के प्यार में फस गई है अब भुलककर है तो भुली जाएगा ना ये पात तो लड़की को प्यार करने से पहले ही सोचते नहीं थी उस बचाली को लव का एक्सपीरेंस नहीं था ना इसलिए गलती हो लड़की को चाहिए भरोसा रखे मैं उस बुधु ल्ड़के को पकड़ कर लाता हूँ लेकिन बुधु लड़का उस लड़की को पैचाने का कैसी अले पैचानने के जरूत नहीं पड़ेगी उस लड़के में बात ही कुछ ऐसी है कि लड़की उससे देखते ही खुद तोरक हाई लगता है किसी का दिल जल रहा है मेरे दिल जिगर से गुजरी है एक लड़की इधर से गुजरी है गोर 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 गालो वाली काले काले बालो वाली बैकी बैकी चालो वाली मस्ती सोला सालो वाली दीवाना करके गई लगता है कहीं आग लगी है, पायर ब्रिगेड बुलाओं यहां है पारफ करें यहां है liksom जो पनील चैना सब्सक्राइब की दो हुआ हाइर आन अधरे हाई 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 तेरी आखें बिनुन का जलकजरारी हाई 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 तेरी बातें लगती है मुझे को प्यारी हे मेरा चैन लुटा है तेरी इन अदाओं ने तेरे खाब रहते है मेरी इन निगाहों में अभी अभी आई हो रुको जरा जाओ ना कोई देख लेगा यूँ मुझे तुम सताओ ना बच के नजर से गुजरी है एक लड़की इधर से गुजरी है गोरे गोरे गालो वाली काले काले बालो वाली बैकी बैकी चालो वाली मस्ती 16 सालो वाली दीवाना करके गई ओर अब बाहो कल कल मिलने वाला वादा देखो तुम भूल ना जाना मैं जो भूल भी जाओ तुम मुझे याद दिलाना ओ घड़ी तो घड़ी की भी दूलियों सताती है तुझे रात दिन मेरी धड़कने बुनाती है बड़ी प्यास जादी हैं बड़ी में करारी है बस तेरी तमन्ना है तेरी हुमारी है हां देखो किधर से गुज़रा है एक लड़का इधर से गुज़रा है सिदा दादा बोला बाला मुझे तरपाने वाला सिदा दादा बोला बोला मुझे तरपाने वाला राकप जगाने वाला खावा को सजाने वाला दीवानी कर दे गया ओ रबा हो मेरे दिल जिगर से गुजरी है एक लड़की इधर से गुजरी है गोरे गोरे गालो वाली काले काले बालो वाली बैकी बैकी चालो वाली मस्ति सोला सालो वाली दिवाना करके गई ओर अब्बा हो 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 कर दिया तुने हमार भाईया को उठा लिया तुम्हारे पिताजी को किसी दर दपका दिया क्या अरा टपकाने के बार लास मशलियों को गिला दी कुट्तों को गिलाया होता तो ताओ जी के अटिया तो बिल जाती अंतिम संसकार के लिए अब उनका अंतिम संसकार क्या से करेंगे सिगरेट लाइट वस प्रांड दे मिड़ेशाइड दो अनीफी रेक्राइस यह का कह रहा ह। कुछ समझ में नहीं नहीं आरा है डाट, यह पूछ रहा है कि लाइटर किसका है? अपका रहिवालाथ यह किसका है? हमारा भाहियाता है. चाचु। तुमने कैसे कह दिया कि यह लाइटर भाहिया का है? उन्होंने बीस साल से सिग्रेट को हाथ तक नहीं लगाया था. जानता हूँ डाच सेगर्ट नहीं पीते थे, ये लाइटर उसका है, जिसने उन्हें मारा है, मैंने जूट इसलिए बोला, क्योंकि पुलीस उसका कुछ नहीं बिकार सकती, अरे कौन है वो? हमका पता उनका नाम, उसने भाया को मच्वी को खिलाया था ना, हम उस साथर को कीले मकॉण को नहीं कहलाया, तो हमारा नाम बलदेव नहीं, हमका पता कौन है वो? याद कीजिए, आपने ये लाइटर कहा देखा था? यह लाइटर तो परताब का है रामजादे ने रिष्टेदारी के लिए हाथ बढ़ा कर इतना बढ़ा दुगा दिया मैं उस बास्टर्ड परताब के सीरे में सारी गोलिया उतार दूगा नहीं जोश में काम करने वाले या तो मिट्टी के नीचे होते हैं या लकणियों के उपर इसलिए जोश से नहीं होश से काम करना होगा चाचू अपने सारे आदमियों को इकटा कीजिए हम एक साथ परताब पर अटाक करेंगे च्छेकपोस्ट अब का खर है पचुआ अब का करें बच्वाध वह सारे हत्यार चुपा दो जो जो प्रेंट ऑव पोन करो हम अभूने ऊपनागी है है आपने ऊपनागी क्यों है मैं एक्टाहूम कि के एंट hàng पर टाओ हैं डाल बदीत पार बलोड़ा झाल वो दो दो वो दो, वो दो वो दो आद्धार प्रदाप आप साहब, मैंने विरिंदर उसके सारे साथियों को मारने का अपना वाधा पूरा कर दिया पूरा नहीं, आधा, मेरी वो फाइल का है, जो विरिंदर के पास थी वो भी आपको मिल जाएगी पहले आप पृती का हाथ मेरे हाथ में दिने का अपना वाधा पुरा कीजिए दोलिये कब दुलहा दुलहन जब चाहें हम तो दिल चाहे तुम्हारा वादा है वादा हमारा समझो नजर का इशारा तुम हमें दिल तो दो फिर देखो होता है क्या सुना सुना ये ना होना दिल ते राह में ना मांगता सुना सुना ये ना होना दिल ते राह में ना मांगता हम तो दिल चाहे तुम्हारा वादा है वादा हमारा यू न शरारत करो चाहत से तुम न डरो जाओ जीर रहने भी दो एक कुछ हमको कहने भी दो छोड़ दो छेड़ना ऐसे सताओ न तुम यू हमें इश्क में पागल बनाओ न तुम लुची हम चली चली ऐसे न पड़ो गले जाने जा सुनो सुनो देदो मुह बजरा हई सुना सुना ये न होना दिल तिरा हमे न मांगता हे हम तो दिल चाहे तुमारा वादा है वादा हमारा दीवाना पन छोड़ दो ये रिष्टा तुम जोड़ दो जानी दो जाना है खरे यो ना छोड़ाओ नजर तुम हमें चाहते कैसे भरोसा करे प्यार में हम कभी ऐसे न धोका करे पीछे क्यू पड़े हो तुम जित्ते क्यू अड़े हो तुम गुसा है पुरा सनम लो आशी की का मजा सुना सुना ये न होना दिल ती रह मी न मांगता सुना सुना ये न होना दिल ती रह मी न मांगता राइट वही फाइल है यकिन नहीं आता कोई किसी से इतना भी प्यार कर सकता है जितना तुम पृती से करते हो सिर्फ मेरे कहने पर उस से शादी करने के लिए तुमने अपने बाप को मार दिया वो मेरा बाप नहीं था क्या? विरेंद्र जैसा कमीना मेरा बाप हो ही नहीं सकता उसे मैंने अपना बाप इसलिए बनाया था ताकि मैं उस तक पहुँच सकूँ अगर विरेंद्र तुम्हारा बाप नहीं था तो उसने तुम्हें अपना बेटा माना कैसे? अपनी बीवी की वज़ा से पर सो पहले उसका बेटा खो गया था मैं उसका खोया हुआ बेटा बनकर उसके सामने पहुच गया और अपने बेटे की याद में आधी पागल हुई मा को यकीन दिलाना कोई मुश्किल काम नहीं था वाह क्या चाल चलिये तुमने एक तीर से कितने शिकार कर लिए विरेंदर की दौलत मेरी बेटी और मेरा भरोसा तीनों हासल कर लिए मैं तुम्हें जितना चालाक समझता था तुम तो से भी जादा चालाक निकले हैं आज बाप बनाकर तुमने विरंदर को मारा कल मेरी दौलत हासिल करने के लिए ससुर बनाकर तो मुझे भी मार दोगे लेकिन माई दियर सान इन लौ मैं विरंदर की तरह बेवकूफ नहीं हूँ फाइल मेरे पास आ चुकी है इसलिए गुद्बाई माई डियर फादर इन लौ आप तो विरंदर से भी ज्यादा बेवकूफ निकले ट्रिगर दबाने से पहले ये तो देख लिया होता कि इसमें गोलियां है भी है नहीं हरे जो विरंदर की तुजोरी से आपकी फाइल निकाल सकता है उसके लिए आपकी पिस्टॉल से गोलिय निकालना कौनसे बड़ी बात है अरे बिटा अरे मैं तो मजाख कर रहा था यार मजाख का रिष्टा जी जा साले का होता है ससुर्दामाद का नहीं इसलिए अब एक सीरिस बात सुनिए विरेंद्र को मैंने आपकी बेटी के लिए नहीं बलकि टीके के लिए मारा था टीके के लिए? हाँ उसने मुझे तीन आदमी को मारने का कॉंट्राक्ट दिया था एक चस्वंत दूसरा विरेंद्र और तीसरे आप तो आए दो अपनी बेटी को जिसकी वज़ा से आप अब तक जिन्ता है मैंने आप तक पहुँशने के लिए उसे सीरी जरूर बनाया था लेकिन मैं उसे सच मुझ इतना प्यार करने लगा हूँ कि उसकी आखों मैं आसों नहीं देख सकता वेखी कल तक तुमने प्रीती के दिल को जीता था आज मेरे दिल को भी जीत लिया है दिल की बात छोड़ी और दिमाग की बात सुनिये डीके आपको मार के हंडिट पसंद का मालिक बनना चाहता है मैं डीके को मार के आपको 100% का मालिक बना सकता हूँ लेकिन डीके का पता मैं जानता हूँ आप हिंदुस्तान चलने की तैयारी कीजिए उस कमीने डीके को मारने के लिए मैं हिंदुस्तान तो क्या कहीं भी चलने के लिए तैयार हूँ अपसे कुछ तेर पहले मैं अपने आपको दुनिया की सबसे खुश नसीब लड़की समझती थी लेकिन आज अपने बाप और विकी की बाते सुनने के बाद मेरा इन सारे रिष्टे नातों पर से विश्वास ही उड़ गया है अगर आप सुनेंगी तो आप जीते जी मर जाएंगी जिससे आप अपना बेटा समझती है वह आपका बेटा नहीं है वो आपका बेटा इसलिए बना ताकि वो आपके पती को मार सके माजी उसी ने आपके पती का खून किया है आपको विद्वा बनाया है वो एक धोके बाज एक कातिल है मैं जानती हूं विठी मेरा बेटा नहीं है उसने मुझे कोई धोका नहीं दिया बलकि खुद मैंने धर्ती मा के सीने से एक पापी का बोज अटाने में उसकी मा बन कर उसका साथ दिया और उसने मेरे पती का खुन नहीं किया एक देश दुरुही को उसके गुनाओं की सजा दी है बेटी, जो देश के लिए जान देते हैं, वो शहीद कहलाते हैं जो देश के लिए जान लेते हैं, वो कातिल में ही सोलजर कहलाते हैं और इस सोलजर की कहानी इस विदेशी धर्ती से नहीं बर्सों पहले हिंदुस्तान की रितेली सरहदों से शुरू ही थी जहां मेरे पती और तुम्हारे पिता अपने तीसरे साथी जस्वन के साथ मिलिटरी में सर्विस किया करते थे और वहां की हत्यारों को चुरा कर अपने डी के नाम के साथी को बेचा करते थे एक पारविकी के पिता मेजर विजय मलोतरा ने इन्हें रंगे हाथों पकड़ लिया अपने जरुम को छुपाने के लिए इन गदारों ने उनको मार डाला हत्यारों के चोरी का इल्जाम भी उन्हें पर लगा दिया हम हत्यारों का ट्रक लेकर सरहत के लिए जा रहे थे के अचानक ट्रक खराब हो गया मेजर विजय मलोतरा ने हम तीनों को मदद लाने के लिए कैम्प भीजा रास्ते में हमने देखा एक सिविलियन ट्रक चला आ रहा था हमरा माता ठंका और वापस आकर हम का देखते हैं कि गाड सारे मरे पड़े हैं और विजय मलोतरा और उनके साथ हत्यारों को निकाल कर अपने टिरक में डाल रहे हैं हमने उनको ललकारा जवाब में उन्होंने गोली चलाई हम पर मजबूरी में हमें भी गोलियां चलानी पड़ें कोर्ट आफ इंक्वाइरी के तहट सुबेदार प्रताप सिंग नायब सुबेदार विरेंदर सिनह सिपाही जस्वन दलाल के आखों देखे बयान के मताबिक लेट मेजर विजय मलोतरा पर देश की रक्षा के लिए मंगाए हतियार लूटने और हतियारों की रक्षा करने वाले गार्ट को खतल करने का जुर्म पाया गया इसलिए आर्मी सजा के तौर पर इनकी तमाम सर्विस टर्मिनेट करती है और सर्विस के दोरान दिये गए तमाम मेडल टाइटिल्स और तंगे लेकर देश का गददार करार दिया जाता है मेर्षी, सब्सक्राइब wal Came that Him of the decoration कि अ हिर Som मेर्षी ऌडओ प्रते हैं कि अहीं से फॉट अच तर्वर आप सुज तो जाते हैं Som एए तेश को कितने प्रत्त प्रत दे फिर आपके सामने कि मैटल्ज किल चिन रहे हिसाँ है तो पिक हिर्ण दन ऑ हिरो पि अ कि ए कि ए लास्य को नहीं जलाने देंगे अ हम अपने गाउं की पवित्र समीन पर किसी गद्दार की चिता नहीं जलने देंगे हम और दार इस चिता को हाथ मत लगा ना भेग दो इस लाश को भेग दो इस लाश को है अप्या नहींगे पर अप्या गभा को र Laz पबा को ना पाप, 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 उस शहीद को तो धरती माने अपनी गोद में ले लिया लेकिन उसके बाद भी इन गद्दारों के बुरे इरादे खत्म नहीं हुए उन्होंने विकी की मा के माथे पर बदनामी का दाग लगा कर मा बेटी को बस्ती के बाहर निकलवा दिया कि मैं आपको और राजु को ले जाने आई हूं हम कहीं दूर जाकर रह लेंगी नहीं अगर मैं यहां से चलेगे तो उनकी आत्मा यह कहेगी कि और उनकी तरह मैं भी उन्हें गद्दार मान कर छोड़ कर चलेगी हो सके तो कि राजु को यहां से ले जाओ लेकिन बेहर यह आपकी बगएर कैसे रहेगा मेरे बगएर रहने में इसकी भलाई है कि यह मा को बूल कर जी सकता हैं लेकिनिया की लोग इस हम बाप की याद दिला दिला कर मा मा डालेंगर को अच retailer ले जाओ लेजा इसे यह यह हैं से ले जाओ तुम मुझसे अलाग होकर रह लोगी नहीं पिथे ख़ैंँ तु मुसे अलाग कहा हो रहा है तू तो हर बल ल हर साथ है ठीक है मा, तुम कहती हो तुम्हे, चला या तुम्हाँ तुम्हे, चला या तुम्हाँ हा राजा और उस दिन से लेकर आज तक, न कभी उसमा ने अपने इस बेटे को देखा, न कभी इस बेटे ने अपने उसमा को रेगिस्तान की तप्ती रेत में, बीस साल से वो देवी, आज भी लोगों की नफरत और अपमानों को सहती हुई, उसी मंदिर में बैठी है क्या बात है बेटी, कहीं ऐसा तो नहीं, कि तु अपने आपको मुझे विद्वा बनाने के लिए गुनेकार समझ रहा है मैंने तो अपने आपको उसी दिन विद्वा मान लिया था बेटे, इस दिन मेरे पती की बेचे हुए बारूट से, स्कूल में पढ़ते मासुम बच्चों के साथ, मेरा अपना बेटा भी मारा गया था हरी जो इनसान हजारों सुहागनों के सिंदूर को मिटाने का, और मासुम बच्चों की मौत का जिम्मेदार हो, उसके नाम का सिंदूर मैं तो क्या, कोई भी हिंदुस्तानी औरत अपनी मांग में कभी नहीं सजाएगी, कभी नहीं सजाएगी मुझे तो तुझ पर फखर है बेटी, कि जो सर मेरे पती के वज़े से दुनिया के साम्टी चुक गया था, वो आज तेरी वज़े से फेर उट गया कहते हैं कि इनसान को भगवान की थी सौकात में, सबसे कीमती सौकात मां होती है मैं कितना पिसमत वाला हूँ, कि मुझे दो तो माहे मिली हैं I'm sorry, Vicky प्रीती तुम्हें जो किया अंचाने में किया, लेकिन अब जो मैं करने जा रहा हूँ, उसे चान कर तुम मुझसे प्यार नहीं नफरत करोगी मेरे दुश्मनों में सबसे उपर तुम्हारे पिता का नाम है अगर एक पत्नी इंसानियत के लिए अपने पती के खिलाफ तुम्हारा साथ दे सकती है तो एक बेटी भी इंसानियत के लिए अपने पिता के खिलाफ जा सकती है हलो, मैं राज बोल रहा हूँ राज, तुमने फोन को किया, जो कुछ भी कहना है, फेक्स करो अब इसकी कोई ज़ुरूरत नहीं कल मैं प्रताप को लेकर बार्ड मेरा रहा हूँ मेरा यहां का काम पूरा हो चुका है अब वहां आकर मुझे सिर्फ एक काम करना है टीके को बे नकाब करना जस्वंत कहिए सिपी सहाब मेरे आदमी ने नकली गोली से बेहोश करके तुम्हें मारने का जो ड्रामा किया उसे मेरा प्लान काम्याब हो गया तो मुझे यहां कब तक रहना पड़ेगा अब तुम्हें यहां रहने की कोई जरूरत नहीं क्योंकि जो इन्फॉमेशन तुम मुझे देते रहे उससे मेरे आदमी ने विरेंदर और उसके साथियों को खत्म कर दिया और कल प्रताब को लेकर वो बार मेरा रहा है इसलिए अब तुम आजाद हो हाँ हाँ हुँ कि इतनी अजीब बात है कहानी जहां से शुरू हुई आज वहीं खत्म होने वाली है लगता है आप इस जगह से वाकिफ है अब तमसे क्या चुपाना यही वो जगह जहां से हमारा बिजनस शुरू हुआ और यही वो जगह जहां मात हम तीनों को चुकर चली गई कैसे था एक हराम जादा मेजर विजय मलोतरा साला अपने आपको देश का रखवाला समझता था उसने हमें पकड़ लिया अगर वक्त पर डीके नहीं पहुंचता तो वो हम तीनों को खत्म कर देता बहुत ताकत थी उस कुट्ते में लेकिन किस्मत हमारे साथ थी हमने विए उस हराम जादे को ऐसी मौत दी कि वो एक मिसाल बन कर रह गई क्या किया था आपने देश भक्त को देश द्रोही साबित किया था सुवर के बच्चे की लाश तक नहीं जलने दी हमने आज भी कुछ लाशे गिरेंगी जिनकी चिता नहीं चलेगी येस दी के और उसके साथियों की गाड़ी क्यों रोख दी इस मंदर में एक देवी पिछले बीस सालों से बैठी है सुना है जो उसके दर्शन कर ले उसकी मनो कामना ज़रूर पूरी होती है आईए दर्शन कर ले दर्शन तो हम ज़रूर करेंगे ताकि डीके की लाश के दर्शन भी जल्दी हो जाएं अज़र दर्शन करेंगे अज़र दर्शन करेंगे अज़र दर्शन करेंगे अज़र ग्रिना और तिरसकार भरी आंके तुम मैंने रोज देखी है लेकिन आज वो बरी आंके तुम पहली बार देख रही हूं राजु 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 बीस साल तक अपने से दूर रखा अब मा होकर भी तुझे मा का प्यार नहीं दे सके के मुझे मुझे माप कर देना राजु हम मुझे माप कर देना बीटा नहीं मा तुम मुझसे दूर नहीं थी ये दिक देख तेरे-चर्णों की धूल हमेशा तेरा अशर वाद बनकर मेरे साथ रही अब तेरी प्रतिक्षी और मेरी प्रतिक्या पुरी होने का समय आ गया है देख, देख मैं यहां किसे लाया हूँ तुम मा बेटे इस गाउ में नहीं रह सकते यह यहां से ऐसे नहीं जाने वाली इसके माद्ये पर एक ऐसा दाग लगाना होगा कि किसी को मूझ दिक्षाने लायग ना रहे जोड़े, जोड़ो, मेरे बच्चे को जोड़ो मेरे बच्चे को जोड़ो वि दूटाओ कीटा मैं इसी देवी का पेटा हम ये वही देवी है जिसके माथे पर सिंदूर की जगाद तुम लोगोंने बदनामी का दाग लगाया था मैं उसी विजे मलोतरा का बेटा हूँ जो शहीद होकर भी तुम लोगों की वज़ा से देश द्रोही कहलाया चानता है मैं तुझे यां क्यों लाया ताकि जिस धर्थी पर धर्थी की सबसे बड़ी नाइंसाफ है हुई और सालों से इंसाफ के लिए इस विराने में तपस्या करती मेरी माँ आज अपनी आखों से इंसाफ होता देगे प्रदाव! इंसान मर जाते हैं प्रदाव सेंग बगर आवाजे कभी नहीं मरती सुन! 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 घुर्ष से सुन! इस रेट में मेरे बाप के तरबने की आवाज सुन! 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 अपने बाप के लिए एक बच्चे का रोना अबे लगना सुन! तूफान में अपने पती को ढूनती है एक मा की चीख सुन! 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 गौर्ष से सुन मेरी मा की चीख है! सुन! सुन! सुन मेरी मा की चीख है! प्रीची कर सकते हैं! प्रीकी? प्रीकी नफिस वटे दिग्याँ अंगा! प्रीकाल! प्रीकी? मैं देपने प्रीकाँन्गाा! प्रीकी कर दोगे वेक्षने आथ! तू यहां आया नहीं, लाया गया है राजू के प्लान के मताबक, मैंने तुझे प्रताब के आने की खबर दी जान बूच कर तुझे छोड़ा क्योंकि हम जानते थे, अपने बिजनिस के लिए तू इसे बचाने यहां जरूर आएगा और क्योंकि जस्वन्त को कानून की मावी मिल चुकी है, तू ये काम जस्वन्त बनकर नहीं, बल्कि टीके बनकर करेगा दुगने हिस्से के लिए तू अपने साथियों को धोका दे सकता है जस्वन्त, हमको नहीं यू आर अंडर अरेस्ट यू आरेस्वन्त तू क्या समझता है, अपने आदियों को बचाने के लिए जस्वन्त खेलाएगा तू आरेस्वन्त टो घकगा को कहिंग है सहो फाऀए 혜ल बशेटी जन हुष जनง को कहिंग cockro종 है जनन को बज краिक特ош नन्यों हुआ humming जनन बाजु! बाजुु! बाजु माजु लाई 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 ला जस्वंत ये कमीना बेजर विजे मलुतर लगब बेटा है इसका बाप मर के यहां दफन हुआ था इसे जिन्दा गार दो अघ्वाल जब चरहें लाक बंगूे। प्डेश की अ बॉड़ दियाव की छो सर्च पलो जो typically कि मैं आक हो! हुआ! ! ब्जब ठाइब पर बाहा हूए जाइब तर ब्यों अझा आ आउ जाई तर इा आई ब्लाइब जाई आई तर जाई आई अाई इः टो यह आई आई हुजए और अज़ अजया हुज अजया हुजए harus हुजए हुज जाफ ऑुड़ ए एफ गो रहाट एाहाहाां हाहाrence अर यसे खर्चार्ट इुर düşün अर्च अर्चार्च सुझ अर्चाफ अ quedowej? decía कर दो इस अिस रिवे उटने है ईव दो प्ठब्ट पैने है अfikन दो ये, हमें हमें मन पारना हमें माफ कर दो रांजू मेन दिरा संसुरूँ ये तु अपने संसुर को बारेगा है नहीं रांजू नहीं मैं तुम लगों को नहीं मारूंका कितना वहिं दिल है आखिर, आखिर मेरा मेरा दहाद है उपर देखाओ और यह कि तो हमें नोच नोच कर जिंदा का जाएंगे राजू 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 तुमें गुली से मार दे मुझे जान से मार डाल भगवान का वास्ता है तुझे मैंने कसम खाई थी कि तुम लोगों को ना चिता की आग मिलेगी ना धर्ती मा की गोद ने राजू ने राजू ने राजू ने तेरे देश बद बाप के खिलाब जूटी कवाई दी थी संगीनों से गोद गोद के मारा था असली कंदार तो हमें जल्दी रिवॉल्वर निकाल और मार डाल मुझे अरे तू तू बड़ा लिकाई समझदार है मारता क्यों नहीं एगावालो हम सारे जुर्म खबूल करते हैं इनकी दोंसे हमें बचालो हम चल भी नहीं सकते हमें मार डालो अरे रुखजा रुखजा कह जा रहा है तू अरे तेरे देवी जैसी माँ के अरे तू भी मेरे माते पर गोलियों से लिख दे कि मैं कुटा हूँ कमीना हूँ सुवर हूँ रुखजाओ हमें सोरे बच्छाबावालो बच्छा बच्क करत बच्छाब的是 कि अबहां दिन cricket eller Как आरुट किसम ल॥वर है सलामी शच्ट! क्यूमी शच्ट! झाल झाल झाल